बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आज जो हमारी एग्जांपल नंबर टू है वो भी आपके पास confidence interval है for the t distribution, but उसमें हमारे पास टू पॉपुलेशंस इन्वॉल्व हैं। It's mean कि हमने difference between the two populations ले रहे हैं और टू पॉपुलेशंस के लिए करें। अच्छा स्टूडेंट, ये मैं एग्जांपल आपको करवाऊंगी, बट मैं आपको फार्मूला बता दूं कि जब भी आप कहते हो कि डिफरेंस बिटवीन मीन्स, मतलब हमारे पास टू पॉपुलेशंस इन्वॉल्व हैं तो हमारे पास टू मीन्स होंगी। एक हमारे पास क्या होगा, x bar one minus x bar two आपके पास आ जाएगा, ठीक है, plus minus T alpha by two degree of freedom आपके पास आ गया। Then student आपके पास ये क्या है, एस पी पूल्ड एस्टिमेटर, जो आप कहते हो कि कंबाइंड मीन्स आपने फाइंड करने हैं तो वो आपके पास आएगा एस पी एंड हमारे पास क्या आ जाएगा under root one by N one plus one by N two. ये फार्मूला है when you have the two populations और आपने उनका confidence interval जो है वो फाइंड करना है, तो आपने इस फार्मूले को लेके चलना है। अच्छा, ये तो स्टूडेंट हमारे पास आ गया फार्मूला। अब आपको मैं एग्जांपल शो करवा देती हूँ। हमारे पास एग्जांपल जो है पंजाब यूनियन की, तो आ, आपको एग्जांपल्स के तहत जो है मैं इस फार्मूले में वैल्यूज़ पुट करके बताऊंगी और बताऊंगी कि आपने इसको सॉल्व कैसे करना है। और ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको एग्जाम्पल शो करवाती हूँ। स्टूडेंट देखिए, आपके पास एग्जाम्पल 18.2 है, given that values x bar one, x bar two, N one, N two given है and assuming that the two samples were randomly selected from the normal population in which sigma 1 square, sigma 2 square, calculate as confidence for difference between the two populations. अब स्टूडेंट देखिए, हमें वैल्यूज़ गिवन है, ईच एंड एवरी वैल्यू आपके पास गिवन है और वो कह रहे हैं कि आपके पास पॉपुलेशंस भी आपको गिवन है एंड आपने कैलकुलेट करना है 80% confidence interval. जो confidence interval है वो आपने फाइंड करना है जी, 80% आपने फाइंड करना है confidence interval. अब स्टूडेंट हमारे पास हमने जो फाइंड करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें चाहिए एक्स पी वन। हमारे पास मीन भी गिवन है, मीन हमें क्या गिवन है, एक्स बार वन हमें जो गिवन है वो हमारे पास क्या है सेवेंटी फाइव, एक्स बार टू जो हमें गिवन है वो हमारे पास क्या है सिक्सटी, एन वन हमारे पास है जी नाइन, एन टू हमारे पास क्या है इज इक्वल्स टू सिक्सटीन। इसी तरह हमारे पास जो टू वैल्यूज़ गिवन है, फॉर एग्जांपल हमें जो ये गिवन है एक्स माइनस एक्स बार का होल स्क्वायर, ये वन के लिए, वो हमारे पास क्या है fourteen eighteen two, and summation of x two minus x bar two का whole square is equal to eighteen and thirteen. तो ये टू वैल्यूज़ आर गिवन, ठीक है। अब हमने फाइंड करना है student pooled estimate for the common variance. जब कॉमन वेरिएंस के लिए करोगे ना तो it's showing S P, मतलब pooled estimator of the common variance, P showing the pooled estimator, जो कि हम प्रीवियस पढ़ चुके हैं पूल्ड एस्टिमेटर के बारे में, ठीक है। अब इसमें हमारे पास जो फार्मूला है हम प्रीवियस डिस्कस भी कर चुके हैं, इस वजह से सिर्फ मैं फार्मूला लिखूंगी। अगर किसी स्टूडेंट को इसको समझना है तो आप मेरे प्रीवियस लेक्चर देख सकते हैं जिनमें मैंने आपको पूल्ड एस्टिमेटर समझाया हुआ है। अच्छा, इसमें हमारे पास क्या होता है, पूल्ड एस्टिमेटर की जब आप बात करते हो तो इसका फार्मूला होता है, क्योंकि टू पॉपुलेशंस इन्वॉल्व हैं तो two number of sample sizes involve होंगे। फिर हमारे पास क्या आ जाता है, summation of x minus x bar one का whole square plus summation of x two minus x bar two का whole square and this one, आपके पास वैल्यूज़ आ जाती हैं। अब आप ओनली पुट करोगे वैल्यूज़ तो आपके पास क्या आ जाएंगी, इसकी जो वैल्यूज़ है वो हमारे पास लिखी हुई है 14.82 है और इसकी 18.13 है सेकंड की। मैं इनकी वैल्यूज़ लिख रही हूँ, मेरे पास क्या है 14.82 प्लस 18.30 एंड एन वन मेरे पास क्या है 9 एंड 2 हमारे पास क्या है 16 माइनस 2। जब आप इसे सॉल्व करोगे तो जो आपके पास आंसर आएगा वो आपके पास क्या आएगा 144। अच्छा, अब आपके पास है एस पी स्क्वायर मतलब pooled estimator, but we need only S P मतलब not square. जब हमें ज़रूरत नहीं है स्क्वायर की तो हम क्या ले लेंगे, अंडर रूट ले लेंगे। अंडर रूट लेने से जो आपके पास एस पी की वैल्यू आ जाएगी वो आपके पास क्या आ जाएगी 12। ठीक है, अब यहाँ स्टूडेंट हमारे पास 12 जो है एस पी की वैल्यू आ गई। फार्मूला आपको गिवन है, अब सिंपल आप इसकी वैल्यूज पुट करो तो आपके पास क्या आएगी, देखिए x bar one minus x bar two हमारे पास क्या आ जाएगी। ये मैं फार्मूले में वैल्यूज पुट कर रही हूँ, फार्मूला, ठीक है, ये जो आपका फार्मूला ऊपर फ्रंट पे लिखा हुआ उसमें आप सिर्फ वैल्यूज पुट करने लगे। देखिए हमारे पास क्या है, एक्स बार वन हमारे पास क्या है 75 माइनस 60 आ गया, plus minus T alpha by two क्या है 80% है, 80% हमारे पास क्या आ जाएगा, जब आप इसे सॉल्व करोगे स्टूडेंट तो हमारे पास क्या आएगा, यहाँ आ जाएगा 0.10 एंड आपके पास जो एन बनता है वो हमारे पास क्या है 16 प्लस 9, 16 प्लस 9 कितना हो गया आपके पास, 25 हो गया। 25 माइनस 2 हमने करना है तो हमारे पास 23 आ जाएगा डिग्री ऑफ फ्रीडम। Then आपके पास पूल्ड एस्टिमेटर जो आपने फाइंड किया 12 है एंड आपके पास 1 बाय हमारे पास क्या है एन वन क्या है 9 है प्लस 1 बाय 16। सिंपल आपने इनमें वैल्यूज़ पुट किए हैं, यहाँ भी वैल्यूज़ पुट किए, ये भी वैल्यूज़ आपको गिवन है। अब एस पी भी फाइंड कर लिए एंड हमने एन की वैल्यूज़ पुट कर दी। अब आपके पास जो वैल्यूज़ आएंगी वो आपके पास क्या आ जाएंगी, यहाँ आ जाएगा 15 प्लस माइनस। आप इसमें जब सॉल्व करके टेबल्स, टेबल्स के लिए मैं एक अलग से वीडियो बना के दूंगी जिसमें मैं आपको समझाऊंगी कि आपने टेबल में से वैल्यूज़ फाइंड करनी कैसे करनी है, वो भी मैं आपको डिस्क्राइब करके बता दूंगी। 1.32 और जब आप इससे सॉल्व करोगे तो आपके पास वैल्यूज़ आ जाएंगी जी 5। आपके पास अब नेक्स्ट वैल्यू क्या आएगी, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके 1.32 और 5 को मल्टीप्लाई जब करोगे आपके पास वैल्यूज़ आ जाएंगी 6.6। अब आपके पास ये टू वैल्यूज़ गिवन है, एक बारी आपने लोअर लिमिट्स के लिए करना है confidence interval के लिए, एक बारी आपने अपर confidence interval के लिए करना है। लोअर के लिए जब आप करोगे तो 15 माइनस 6.6 करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा 8.4 एंड 2 हमारे पास क्या आ जाएगा 21.6।
ये two confidence intervals are given and then our questions were solve. तो ऐसे आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। आप कह सकते हो hence 80% confidence interval for mu one minus mu two calculated from the given information is 8.4 to 21.6, जो कि हमारे पास टू confidence interval आ जाते हैं। अब स्टूडेंट अगर इस एग्जांपल में आपको किसी भी किस्म की प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कमेंट्स में डिस्कस कर सकते हैं, मैं आपसे इंशाल्लाह डिस्कस करूँगी। आई होप आपको मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट हमारे पास जो आज का लेक्चर है वो आपके पास है testing hypothesis when sigma is unknown and n is less than 30। हमने टेस्टिंग हाइपोथेसिस किया फॉर द पी डिस्ट्रीब्यूशंस के लिए, for the Z distribution, but when n is less than 30 and sigma unknown हो, देन आप t distribution के लिए टेस्टिंग हाइपोथेसिस को कैसे यूज़ कर सकते हो, उसका जो जनरल प्रोसीजर्स है, जो हमारे पास क्या है जनरल प्रोसीजर्स है, हम उसको डिस्कस करेंगे और बताएंगे कि हमारे पास क्या आता है, क्या स्टेप्स हैं। स्टूडेंट इसमें जो स्टेप्स हैं ना आपके पास वो मेजॉरिटी आपके पास सेम स्टेप्स हैं। आपके पास अगर चेंजेस आ रही हो तो टेस्ट ऑफ स्टैटिस्टिक या क्रिटिकल रीजन में आपको ज़रा ध्यान रखना पड़ता है। अब इसमें फर्स्ट स्टेप आपके पास जो आ जाता है वो हम डिस्क्राइब करते हैं। हम कहते हैं the procedure for testing the hypothesis H naught is mu is equals to mu naught is given that. अब हमारे पास जो फर्स्ट ऑफ ऑल होता है, हमने क्या करना होता है, हाइपोथेसिस बनाने होते हैं। और आपको पता है, आप बना चुके हो कि हमारे पास टू टाइप्स के हाइपोथेसिस होते हैं। एक हमारे पास क्या होता है, नल हाइपोथेसिस होते हैं, एंड सेकेंड आपके पास क्या होता है, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस होते हैं। अगर नल हाइपोथेसिस की बात कर रहे हैं ना, mu is equals to mu naught है, तो ये नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड के लिए, टू साइडेड के लिए, तो हमारे पास यहाँ क्या आ जाएगा, mu is not equals to mu naught आ जाता है, ठीक है। इसी तरह अगर आपके पास आपने फाइंड करना है दिस वन कि कोई और आपके पास है, तो अगर आपके पास वन साइडेड है, mu is less than और इक्वल्स टू म्यू नॉट, तो आपके पास ये क्या होगा, mu is greater than mu naught, ठीक है। अब हमारे पास थर्ड वन जो आपके पास आ जाते हैं ना, ये थ्री टाइप्स के हाइपोथेसिस आपके पास बनेंगे, वो आपकी क्वेश्चन की सिचुएशन देखकर आप बताओगे कि आपके पास क्या आ रहे हैं। अगर हमारे पास क्या है, ये जो ऑपोजिट है, इसके ऑपोजिट है, ये वन साइडेड है ना, this one is only two sided है, एंड यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा, म्यू नॉट। ये हमारे पास जो थ्री हाइपोथेसिस हैं, जिसमें फर्स्ट आपके पास टू साइडेड हाइपोथेसिस है और ये भी वन साइडेड है, ये भी वन साइडेड हाइपोथेसिस है, तो आपके पास इस तरह के थ्री हाइपोथेसिस इसमें यूज़ होंगे, तो ये आपने ध्यान में रखने और जब आपको क्वेश्चंस गिवन होगा आपने उसके मुताबिक चलना। अच्छा, अब सेकंड हमारे पास होता है जी लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस। जो लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस होता है वो आपको क्वेश्चन में गिवन होता है। अगर तो आपको क्वेश्चन में गिवन नहीं है अल्फ़ा जो होता है, ठीक है, तो आपने क्या लेना है, 0.05 ले लेना है। इसी तरह थर्ड स्टेप जो होता है ना, उसमें हमने बताना होता है टेस्ट स्टैटिस्टिक। आपके पास क्या होता है, टेस्ट स्टैटिस्टिक, जिसमें हमने फार्मूला को डिस्क्राइब करना होता है। और टी का फार्मूला आपको पता है आपके पास क्या होता है, एक्स बार माइनस म्यू।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आज का जो हमारा लेक्चर है वो testing hypothesis when sigma is unknown n is less than 13 आपके पास आ गया एंड एग्जांपल नंबर 1 है जो है वो हमने सॉल्व करनी है। अब स्टूडेंट एग्जांपल मैं आपको पहले शो करवा देती हूँ कि आपके पास अगर एग्जांपल आ जाती है आपको कैसे पता चले आपने t distribution यूज़ करना है। अगर n is less than 30 और आपके पास sigma unknown है, मतलब आपने सिग्मा को फाइंड करना है, देन आप t distribution यूज़ करोगे। मैं आपको एग्जाम्पल शो करवाती हूँ, देन हम आगे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। स्टूडेंट ये आप देख सकते हो 10 individuals are chosen at random from normal population and heights are found to be inches. ये हाइट्स आपको गिवन है 63, 63, 67, 68। In the light of these data discuss the suggestion that mean height in the population is 66 inches. Student जैसे कि मैंने आपको क्वेश्चन शो करवाया है जिसमें उन्होंने कहा है कि आपने जो अपनी मीन हाइट है ना वो आपने लेनी है जी 66। मतलब फर्स्ट स्टेप हमारे पास क्या आ जाता है, हाइपोथेसिस हमने बनाने हैं। हाइपोथेसिस हमारे पास टू टाइप्स होते हैं, एक नल हाइपोथेसिस होता है, एक आपके पास क्या होता है अल्टरनेटिव होता है। अब नल हाइपोथेसिस उन्होंने क्या आपने लेना है 66 एंड नॉट इक्वल्स टू 66। देखिए उन्होंने हमें लेस देन या कोई ग्रेटर देन नहीं कहा, उन्होंने बात की है कि जो हम चूज़ कर रहे हैं मीन हाइट जो है पॉपुलेशन की 66 है, मतलब इस 66 है या नॉट इक्वल्स टू होगी तो ये हमने लिख ली टू साइडेड। अच्छा, level of significance next step होता है। नेक्स्ट स्टेप हमारे पास क्या है, लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, जिसमें हमने लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस को डिस्क्राइब करना होता है। आ रहा है अगर तो आपको लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस गिवन है तो बेस्ट है, अगर नहीं गिवन तो you can take alpha is equals to 0.05। Third step हमारे पास आ जाता है टेस्ट स्टैटिस्टिक, जिसमें हमने फार्मूला लिख कर बता के हमने बताना होता है कि हमारे पास क्या वैल्यूज़ आ रही हैं। अब टेस्ट स्टैटिस्टिक में फार्मूला आप टी का यूज़ करें, x bar minus mu and S under root N, ये हमारे पास क्या है टेस्ट स्टैटिस्टिक। और डिग्री ऑफ फ्रीडम जो हमारे पास है, डिग्री ऑफ फ्रीडम वो हमारे पास क्या है एन माइनस वन है, ठीक है। अब हमारे पास स्टूडेंट क्या आ जाता है नेक्स्ट, आपने जो लिखना है वो आप कह लो क्रिटिकल रीजन। क्रिटिकल रीजन क्योंकि आपका टू साइडेड है तो आपने जो मैंने प्रीवियस जनरल प्रोसीजर पढ़ाया था उसमें टू साइडेड के लिए जो मैंने आपको करवाया आपने वो लिखना है। क्रिटिकल रीजन हमारे पास क्या आ जाएगा, टी हमारे पास आ जाएगा जो कि हमारे पास ग्रेटर देन लेस देन दोनों के लिए होगा, टी एज 0.025 एंड हमारे पास 9 एंड देन हमारे पास क्या आ जाएगा 2.262। अब ये हमारे पास वैल्यू है टेबल की, यहाँ हमने डिग्री ऑफ फ्रीडम मतलब 10 माइनस 1 किया तो 9 आ गया, 0.05 था उसको डिवाइड बाय 2 करना था क्योंकि हमारे पास टी क्या होता है alpha by 2 and N minus one आपके पास डिग्री ऑफ फ्रीडम है तो उसकी वैल्यू आपने टेबल में सर्च करनी है तो आपके पास आ जाएगी। अब ये हमारे पास क्या है नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो ये हमारे पास कैसे आ जाएगा स्टूडेंट, ये देखें ये हमारे पास यूँ आएगा, कि ये बोथ साइड आएगा ना, नॉट इक्वल, तो हमारे पास यहाँ आ गया minus two point two six two और यहाँ positive two point two six two आ गया। ये हमारे पास क्या है, एक्सेप्टेंस रीजन है, एक्सेप्टेंस रीजन है और ये आपके पास क्या है, रिजेक्शन रीजन है, ठीक है। ये चीज़ें हमारे पास आ गई। अब यहाँ वैल्यू लाइक है कि जो रिजेक्ट करेगी, यहाँ आएगी तो एक्सेप्ट करेगी। देन हमारे पास जो मेन चीज़ है ना वो आ जाती है जी कंप्यूटेशन। अब हमारे पास जी फिफ्थ स्टेप आ गया है, कंप्यूट करना है, कंप्यूटेशन हमारे पास वैल्यूज़ कंप्यूट करके क्या आती है। अब स्टूडेंट हमने देखना है कि जो हमारे पास फार्मूला होता है, ठीक है, हमारे पास फार्मूला क्या है, T is equals to X bar minus mu S under root N. देखिए म्यू हमारे पास गिवन है, एक्स बार आप फाइंड कर लोगे। एक्स बार आप कैसे फाइंड करोगे, summation over X divided by N, जो कि हमारे पास क्या आ जाएगा आपके पास अगर आप फाइंड करते हो तो सिक्सटी पॉइंट दिस वन। अब समेशन ऑफ एक्स आपको मैंने क्वेश्चन शो करवाया स्टूडेंट, उसमें एक्स के जो वैल्यूज़ हैं उसका आपने क्या करना है, सम करना है और जितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन उनको डिवाइड कर देना है। टेन है तो टेन से डिवाइड करो तो आपके पास ये वैल्यूज़ आ जाएंगे। इसी तरह स्टैंडर्ड डिविएशन जो आपने फाइंड करना है ना उसका फार्मूला क्या है, N minus one and summation of, आप लिख लो, um, हमारे पास X square minus summation of X का whole square divided by N, ये हमारे पास है। अब देखें एक्स की वैल्यूज़ तो आपको गिवन है, ठीक है, आपने समेशन ऑफ एक्स स्क्वायर लेना है फिर उसका सम फाइंड करना है। तो जब आप वो फाइंड करोगे तो आपके पास जो वैल्यूज़ आएंगी ना वो आपके पास यहाँ नाइन आ गया, यहाँ आपके पास क्या आ जाएगा फोर सिक्स ज़ीरो फाइव ज़ीरो। ये मैं आपके पास सिर्फ वैल्यूज़ लिख रही हूँ, आपने इसको सॉल्व खुद करना है क्योंकि ये ऑलरेडी चैप्टर्स हम डिस्कस कर चुके हैं तो हम इन पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, आप इसको डायरेक्ट लिखते जाएँ। हमारे पास जो वैल्यू आएगी ना एस स्क्वायर की वो हमारे पास ये आएगी nine point zero double six seven, लेकिन हमें तो एस स्क्वायर नहीं चाहिए, हम इसका अंडर अंडर रूट ले लेंगे क्योंकि हमें चाहिए एस की वैल्यूज़, तो वो आपके पास आ जाएगी थ्री पॉइंट ज़ीरो वन आ गई। अब एस भी हमारे पास है, एक्स बार भी आपने सिंपल फार्मूले में पुट करनी है। सिंपल फार्मूले में आप पुट करो तो आपके पास क्या आ जाएगा, एक्स बार क्या है सिक्सटी सेवन पॉइंट एट है माइनस म्यू क्या है सिक्सटी सिक्स है। इसी तरह आपके पास स्टैंडर्ड डिविएशन क्या है थ्री पॉइंट ज़ीरो वन है एंड आपके पास क्या है अंडर रूट टेन आ गया, ठीक है। जब आप इसे सॉल्व करोगे और आपके पास जो आंसर आएगा वो आपके पास आएगा वन पॉइंट एट नाइन, क्योंकि स्टूडेंट आपने सिर्फ और सिर्फ अब इसको कंप्यूट करना है, कैलकुलेशंस हैं सिंपल, तो इस वजह से मैंने आपको ज़्यादा सॉल्व नहीं करवाया। अच्छा, देन कंक्लूजन लास्ट स्टेप जब आपका आता है नंबर सिक्स, उसमें आपने बताना होता है आपका कंक्लूजन क्या आ रहा है। मैं आपको पहले पढ़ के देखिए, हमारे पास जो टी की वैल्यू है ना वो क्या आ रही है वन पॉइंट एट नाइन, आपका जो क्रिटिकल रीजन है उसकी क्या वैल्यू है टू पॉइंट सिक्स टू है, मतलब आपके वन पॉइंट एट नाइन वैल्यू जो है वो कहीं यहाँ आ रही होगी, ठीक है। तो वो फॉल्स कर रही है, किसमें फॉल्स कर रही है, इन एक्सेप्टेंस रीजन में। जब आपकी वैल्यूज फॉल्स कर रही है in acceptance region, so we accept H naught, हम क्या करेंगे एक्सेप्ट H naught and reject H one. तो ये आपका कंक्लूजन आ जाएगा, क्योंकि अगर आपकी वैल्यूज़ जो है जिस तरह 1.89 है वो फॉल कर रही है इन द एक्सेप्टेंस रीजन में, तो आप क्या करोगे, एक्सेप्ट एच नॉट कर लोगे। आपने एच नॉट कहा था कि म्यू इज इक्वल्स टू 6, तो accept H naught and reject H one, ठीक है। तो ये आपका कंक्लूजन आ जाएगा। इस तरह आपने क्वेश्चन सॉल्व करनी है। अगर इससे रिलेटेड आपकी, अ, एक्सरसाइज में बहुत सारे क्वेश्चन है, आपने उनको सॉल्व करना है, प्रैक्टिस करनी है बार बार, तो इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएगा। आई होप स्टूडेंट आपको इस एग्जाम्पल की समझ आई होगी। अगर कि फिर भी किसी किस्म की आपको प्रॉब्लम है तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं, इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगी। और तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।